नमस्कार, मैं अपूर्वा, आप देख रहे हैं Indie News. चंद्रयान 2 के विक्रम लैंडर से संपर्क टूट जाने से भारतीय अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO के कई वैज्ञानिकों के साथ-साथ उनके प्रमुख डॉक्टर के सिवन भी भावुक हो गए। खुद को संभालते संभालते आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने वह रो पड़े। उन्हें निराश देखकर प्रधानमंत्री ने उन्हें गले लगाकर ढांढस भी बंधाया। आज हम आपको उनकी ऐसी कई बातें बताएंगे जिनके बारे में जानकर आपको भी अपने इस इसरो प्रमुख पर गर्व होगा। इसरो प्रमुख का पूरा नाम डॉक्टर कैलाशवडिवू सिवन है। 14 अप्रैल 1957 को तमिलनाडु के कन्याकुमारी जिले के सराक्कलविलाई गांव में एक किसान के घर उनका जन्म हुआ था। सिवन ने एक सरकारी स्कूल में तमिल माध्यम से पढ़ाई की। नागेरकोयल के एसटी हिंदू कॉलेज से उन्होंने अपना स्नातक किया। सिवन स्नातक करने वाले अपने परिवार के पहले सदस्य थे। उनके भाई और बहन गरीबी के कारण अपनी उच्च शिक्षा पूरी नहीं कर पाए, लेकिन सिवन का सफ़र यहीं नहीं रुका। 1980 में उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी MIT से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। इसके बाद इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज से इंजीनियरिंग में पीजी की पढ़ाई की। फिर 2006 में उन्होंने आईआईटी बॉम्बे से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में पीएचडी की डिग्री प्राप्त की। साल 2018 में सिवन को ISRO का चेयरमैन नियुक्त किया गया। उनसे पहले इस पद पर ए एस किरण कुमार थे। के सिवन के अनुसार जब वह कॉलेज में थे तो खेतों में अपने पिता की मदद भी करते थे। इस कारण स्नातक में उनका दाखिला घर के पास के कॉलेज में ही करा दिया गया था। लेकिन जब उन्हें बीएससी में मैथ्स में 100% अंक प्राप्त हुए तो उन्होंने पढ़ाई पर पूरा ध्यान देने का मन बना लिया। सिवन के अनुसार बचपन में उनके पास पहनने के लिए जूते चप्पल भी नहीं थे। वे अक्सर नंगे पैर ही रहा करते थे। कॉलेज तक उन्होंने धोती पहनी है। MIT में दाखिला लेने के बाद उन्होंने पहली बार पैंट पहनी। वह कभी ट्यूशन या कोचिंग क्लास नहीं गए। सिवन ने साल 1982 में ISRO ज्वाइन किया था। यहाँ उन्होंने लगभग हर रॉकेट कार्यक्रम में काम किया है। इसरो प्रमुख बनने से पहले वह रॉकेट बनाने वाले विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के निदेशक थे। सिवन ने क्रायोजेनिक इंजन, पीएसएलवी, जीएसएलवी और रियूजेबल लॉन्च व्हीकल कार्यक्रमों में योगदान दिया है। इस कारण उन्हें ISRO का रॉकेट मैन भी कहा जाता है। 15 फरवरी 2017 को भारत द्वारा एक साथ 104 उपग्रहों को प्रक्षेपित किया गया था। सिवन ने इस मिशन में अहम भूमिका निभाई थी। यह ISRO का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी था। आइए आपको बताते हैं कि अभी तक सिवन किन-किन पुरस्कारों से नवाजे जा चुके हैं।
1999 श्री हरिओम आश्रम प्रेरित doctor Vikram Sarabhai research award. 2007 में सिवन को ISRO मेरिट अवार्ड दिया गया था। वहीं 2014 में सत्यभामा यूनिवर्सिटी चेन्नई से डॉक्टर ऑफ science की उपाधि दी गई थी। रॉकेट विशेषज्ञ सिवन को खाली समय में तमिल क्लासिकल गाने सुनना और गार्डनिंग करना पसंद है। उनकी पसंदीदा फिल्म 1969 में आई राजेश खन्ना की आराधना है।